प्रदेश में आई फ्लू के बढ़ते मामलों को देखते हुए शिक्षा विभाग ने गाइडलाइन जारी की है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक कानाराम ने इस संबंध में सभी शिक्षा अधिकारियों को दिशा निर्देश जारी किए हैं। अधिकारी और संस्था प्रधानों को इसकी पालना सुनिश्चित करवाने के निर्देश दिए गए हैं। गाइडलाइन में बच्चों को स्कूल बैग में रुमाल और सैनिटाइजर आवश्यक रूप से लाने, संक्रमित बच्चों से हाथ न मिलाने और छू जाने पर साबुन व सैनिटाइजर से हाथ साफ करने को कहा गया है। गाइडलाइन में बताया गया है कि संक्रमित बच्चे को डॉक्टर के परामर्श पर छुट्टी भी दी जा सकती है।